नमस्कार दोस्तों, इंडिया के सबसे बड़े ऑनलाइन प्लेटफॉर्म Unacademy पर आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। आज हम आधुनिक भारत के इतिहास की इस क्लास में हमारा एक और महत्वपूर्ण प्रांत जो पीछे छूट गया था उसको हम करने के लिए जा रहे हैं। उसका नाम है सिंध प्रांत। सिंध प्रोविंस जो है, सिंध भी एक महत्वपूर्ण रियासत थी। थोड़ा सा हम सिंध का पूरा इतिहास पढ़ें और मैं आपको बताऊं कि किस प्रकार अंग्रेजों ने अर्थात ईस्ट इंडिया कंपनी ने सिंध का विलय भारत में किया, ब्रिटिश भारत में किया। उस पूरी कहानी से किस प्रकार आपके एग्जाम में प्रश्न बन सकते हैं और क्यों ये महत्वपूर्ण माना जाता है, इस पूरे का ब्यौरा मैं आपके सामने प्रस्तुत करने का प्रयास करूंगा। सबसे पहले हम देखते हैं कि जिस सिंध की हम बात करने जा रहे हैं वो सिंध एग्जैक्टली पड़ता कहां पर है। तो उसकी लोकेशन को देखने के लिए सबसे पहले सिंध को हम ट्रेस करते हैं कि सिंध कहां पर है भौगोलिक रूप से। तो आप लोग ध्यान रखना कि जिस सिंध की मैं बात कर रहा हूं वो सिंध आज की तारीख में जो हमारा गुजरात प्रोविंस है, गुजरात का जो कच्छ क्षेत्र है, उस कच्छ क्षेत्र की सीमाएं, कच्छ क्षेत्र की सीमाएं सिंध के साथ लगती है। तो देखिए यहां ये हमारा आ गया गुजरात, और ये जो पार्ट आज भारत पाकिस्तान की बाउंड्री बनती है वहां पर इस जगह पर ये एक प्रांत था जिसको हम कहते हैं सिंध। ये प्रोविंस जो है ये आज की तारीख में पाकिस्तान का एक प्रांत है। और इस सिंध का नाम सिंध कैसे पड़ा, तो आपको पता है कि चीन से एक नदी भारत की जम्मू कश्मीर वाले क्षेत्र से होते हुए वो नदी सिंधु नदी के नाम से आती है, और इसी सिंधु नदी के मुहाने पर बसा हुआ है कराची सिटी, जो सिंध का इंपॉर्टेंट सिटी है, जो सिंध का महत्वपूर्ण शहर है। यहां पर यह सिटी जो होगा वो कराची होगा, कराची। और सिंध का, सिंध की राजधानी हुआ करती थी हैदराबाद। ध्यान रखना, एक हैदराबाद तो हमारे भारत में है जो यहां पर होगा, और एक हैदराबाद जो है यहां पर भी था सिंध के अंदर, सिंध का हैदराबाद। तो हैदराबाद जो है वो सिंध की राजधानी था। सबसे पहले मैंने आपको ये बताने का प्रयास किया कि सिंध जिसकी हम बात कर रहे हैं उसकी भौगोलिक स्थिति क्या है। सिंध वर्तमान में पाकिस्तान का दक्षिण पूरब में स्थित एक प्रांत है जिसकी सीमाएं भारत की गुजरात के कच्छ क्षेत्र से लगती है। गुजरात का कच्छ और राजस्थान से इसकी सीमाएं जो है सिंध से लगती है। सिंध वर्तमान में पाकिस्तान का एक प्रांत है। यह सिंध की लोकेशन है। और सिंध का नाम सिंध कैसे पड़ा, तो सिंध का नाम सिंध बेसिकली सिंधु नदी के आधार पर पड़ा। और उस समय जो सिंध है, आज भी आप देखोगे सिंध पाकिस्तान में है, उस समय जो सिंध का बड़ा क्षेत्र था उसकी सीमाएं उत्तर में किस राज्य से मिलती थी? पंजाब से। उसी पंजाब से जिसके बारे में मैंने कल आपसे चर्चा की थी, वही पंजाब कौन सा? राजा रणजीत सिंह वाला। मतलब रणजीत सिंह के पंजाब राज्य की सीमाएं सिंध के साथ लगती थी। इस साइड में सिंध की सीमाएं जो है वो ईस्ट इंडिया कंपनी के क्षेत्र से लगती थी, क्योंकि ईआईसी के पास पड़ता था बॉम्बे प्रेसिडेंसी और बॉम्बे प्रेसिडेंसी में ही आता था गुजरात, तो ये भी ध्यान रखना। और इस साइड में सिंध की सीमाएं अफगानिस्तान के साथ में लगती थी। तो मैं कह सकता हूं कि अगर आप ये देखोगे अफगानिस्तान और ईस्ट इंडिया कंपनी अर्थात ब्रिटिश भारत के बीच में कौन सा क्षेत्र जो है वो बफर स्टेट का काम करता था, तो ध्यान रखना ब्रिटिश भारत और अफगानिस्तान के बीच में दो प्रोविंस जो है वो बफर स्टेट का काम करते थे। उसमें से एक प्रोविंस था पंजाब और दूसरा था सिंध। यहां पर सिंध और पंजाब में थोड़ा सा डिफरेंस ये भी आएगा कि पंजाब पर राजा रणजीत सिंह जैसा शक्तिशाली व्यक्ति था, इसलिए अंग्रेजों की हिम्मत जल्दी से वहां पर नहीं हुई। लेकिन सिंध के साथ जो उन्होंने धोखेबाजी की वो शायद ही भारत के किसी प्रांत के साथ अंग्रेजों ने ऐसा किया हो। तो ये सबसे पहले मैंने आपको सिंध की भौगोलिक स्थिति के बारे में समझाने का प्रयास किया। अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले हम सिंध का इतिहास शुरू करते हैं। और जब सिंध का इतिहास शुरू करेंगे तो पहला पॉइंट जो आएगा वो होगा कि सर सिंध मध्यकाल में किसका आता है, क्योंकि मध्यकाल से हम मध्यकाल की हिस्ट्री से आधुनिक भारत के इतिहास की हिस्ट्री में आएंगे। और जब आधुनिक भारत के इतिहास में आएंगे तो आप ये भी ध्यान रखना कि आधुनिक भारत में भारत की आज़ादी जब तक होगी, भारत की आज़ादी तक सिंध भारत का ही, सिंध भारत का ही पार्ट था। उसके बाद वो पाकिस्तान का पार्ट बनता है। तो पहले हम बात करें मध्यकाल की, उसके बाद करें आधुनिक भारत की, और आधुनिक भारत के बाद भारत की आज़ादी के बाद की। भारत की आज़ादी के बाद जो है सिंध जो है वो बेसिकली किसका हिस्सा बना, तो सिंध वर्तमान में पाकिस्तान का हिस्सा बन गया। सिंध पाकिस्तान का हिस्सा बन गया। ये तो लास्ट पॉइंट हो गया। अगर हम यहां से स्टार्ट करें तो आप लोग ध्यान रखना कि मध्यकाल में सिंध मुगलों का प्रांत था। सिंध किसके अंडर में आता था? मुगलों का हिस्सा था, मुगलों का प्रांत था। सिंध भी मुगल साम्राज्य का एक महत्वपूर्ण हिस्सा हुआ करता था। परंतु 1707 में औरंगजेब के निधन के बाद जब मुगल साम्राज्य लगातार कमजोर होता गया और मुगल, मुगलों का पतन होता गया, तो धीरे-धीरे उनके, उनके, उनकी शक्ति से उनके क्षेत्र निकलते गए। इस प्रकार सिंध पर भी उनका आधिपत्य समाप्त हो गया।
और जब सिंध पर उनका आधिपत्य समाप्त हुआ तो फिर एक क्वेश्चन ये आता है कि 18वीं शताब्दी में 18वीं शताब्दी में सिंध का शासक कौन था? 18वीं शताब्दी में सिंध का शासक कौन था? तो ध्यान रखना, 18वीं शताब्दी में सिंध का सबसे ताकतवर शासक मीर फतेह अली खां था। सिंध का सबसे ताकतवर शासक जो था, सिंध का सबसे ताकतवर शासक मीर फतेह अली खां था। मीर फतेह अली खां था। तो सबसे पहले तो मैंने आपको आपको इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन समझाई कि सिंध कहाँ है। तो सिंधु नदी के नाम पर सिंध प्रांत बना। सिंध प्रांत जो है वो वर्तमान में पाकिस्तान का एक प्रांत है जिसकी सीमाएं भारत के गुजरात और राजस्थान से लगती है और कराची उसका महत्वपूर्ण शहर है और उस समय इसकी राजधानी हैदराबाद हुआ करती थी। ये हैदराबाद सिटी वर्तमान में भी पाकिस्तान के अंदर है, एक हैदराबाद भारत के अंदर है। अगर हम मध्यकाल की बात करें तो मध्यकाल में सिंध प्रांत मुगलों का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन जब मुगलों का पतन शुरू हुआ तो सिंध जो है वो मुगलों के हाथ से निकल गया और वो क्षेत्रीय शासकों के हाथों में चला गया। इस क्रम में सबसे महत्वपूर्ण नाम आता है 18वीं शताब्दी में सिंध का सबसे ताकतवर शासक था मीर फतेह अली खां। मीर फतेह अली खां कौन थे? तो ये बेसिकली तालपुरों की बलोच जाति से संबंधित था। ये कौन था? तो ये उत्तर आएगा एक जगह है तालपुरों, ये तालपुरों की बलोच जनजाति से संबंधित था। बलोच वही जिसके आधार पर बलूचिस्तान बना हुआ है। तो आप लोग ध्यान रखना, सिंध का सबसे ताकतवर शासक मीर फतेह अली खां हुआ। मीर फतेह अली खां सिंध में किस क्षेत्र का था? तो तालपुरों की बलोच जाति से वो संबंधित था और उसने 1783 में, 1783 में, 1783 में सिंध क्षेत्र पर पूरी तरह से नियंत्रण स्थापित कर लिया। बस इस बिंदु को आप यहां से ध्यान में रखोगे। अब हम आगे बढ़ते हैं। हम आगे बढ़ें तो नाम आएगा मीर फतेह अली खान का। मीर फतेह अली खान कौन है? तो उत्तर होगा सिंध के शासक हैं। मीर फतेह अली खां सिंध के शासक हैं। और जिस समय मीर फतेह अली खां सिंध का शासक बना था, ये टाइमिंग कौन सा है? 1783। और आपको पता है कि इससे जस्ट पहले अहमद शाह अब्दाली का इस क्षेत्र में दबदबा था, इसलिए सिंध, पंजाब ये सब क्षेत्र जो है वो अफगानी शासक की बात को मानते थे। तो इस क्रम में जब सिंध का नवाब या अमीर, वहां राजा को क्या कहते हैं, अमीर। जब सिंध का अमीर मीर फतेह अली खान बना तो मीर फतेह अली खान ने भी अफगानी शासक से अनुमति प्राप्त की थी। तो यहां पर ये आप लोग ये ध्यान रखना कि अफगानी शासक ने क्या किया, मीर फतेह अली खान से कहा कि अपने भाइयों के मध्य, मध्य भी अपने हिस्से को जरूर बांटना। मतलब सिंध क्षेत्र में यह परंपरा थी कि सिंध का जो भी अमीर होता था, जो भी शासक होता था, वहां पर उत्तराधिकार के लिए बेटों के मध्य संघर्ष ना होकर भाइयों के मध्य होता था। तो एक रिवाज चलता था कि उत्तराधिकार के लिए संघर्ष ना हो, इसके लिए सिंध का अमीर अपने जीते जी ही अपने भाइयों को अपने राज्य में से हिस्सा दे देता था। तो आप लोग ध्यान रखना, सिंध का शासक था मीर फतेह अली खान, और मीर फतेह अली खान ने अफगानी शासक के कहने पर अपने चार भाइयों को, अपने चार भाई, टोटल चार भाई थे, जिनको चार यार या चार मित्र भी कहते हैं, जिनको चार यार या चार मित्र भी कहते हैं, उनके बीच में सिंध रियासत को बांट लिया। अब ये जो चार भाई या चार यार थे, यही आगे चलकर क्या कहलाए, सिंध के अमीर, ये कहलाएंगे सिंध के अमीर। तो आप लोग देखो, एक बार-बार एक शब्द आएगा कि अंग्रेजों ने सिंध के अमीरों के साथ सही बर्ताव नहीं किया। ये सिंध के अमीर क्या मतलब हुआ कि मीर फतेह अली खान ने अपने समय के अंदर ही अपने भाइयों का हिस्सा भी बांट दिया और राज्य, अपने सिंध राज्य को चार भागों में डिवाइड किया, और वो चार राज्य जो थे वो चार राज्य चार अमीरों के पार्ट माने जाते थे, चार अमीरों के पार्ट माने जाते थे। जैसे आप देखोगे संयुक्त अरब अमीरात, वहां पर भी अमीरात है, वो बंटे हुए हैं लेकिन सब एकजुट हैं। तो ऐसे ही जो मीर फतेह अली खान था, जो सिंध का शासक था, उसने अपने कार्यकाल के दौरान ही क्या किया कि अपने सिंध क्षेत्र को अपने भाइयों में बांट दिया और इनके भाइयों के को सम्मिलित रूप से किस नाम से जानता था, सिंध के अमीर, सिंध के अमीर। और सिंध ऊपरी तौर पर तो एक दिखाई देता था, लेकिन अंदर से सिंध भी चार भागों में बटा हुआ था, अंदर से सिंध भी चार भागों में बटा हुआ था। अब दिक्कत कहां से शुरू होगी? दिक्कत शुरू होगी जब तक मीर फतेह अली खान होगा तब तक तो वो अपने भाइयों को साथ साथ लेके चलेगा, भले ही उनको हिस्सा दे दिया हो। लेकिन मीर फतेह अली खान की 1800 में इनका 1800 में निधन हो गया। किसका? मीर फतेह अली खान का 1800 में निधन हो गया। 1800 में उनका निधन होने के बाद उसके भाइयों में थोड़ा डिस्प्यूट होगा और सिंध के वो एक साथ चार अमीर कहलाएंगे। तो एक तो मैंने आपको ये बात बताई कि मीर फतेह अली खां को सिंध का 18वीं शताब्दी में सबसे ताकतवर शासक माना जाता है। उसने सत्रह सौ तिरासी में सिंध पर नियंत्रण स्थापित किया। वो शासक रहा सत्रह सौ तिरासी से 1800 में, 1800 में उसका निधन हो गया। जब उसका निधन हो गया तो उसके, उसकी बराबरी का, उसके ताकतवर कोई उत्तराधिकारी उसका नहीं हुआ। इसलिए यहां पर सिंध क्षेत्र पर सबकी नजरें होंगी। अब सिंध क्षेत्र पर सबकी नजरें मतलब क्या होगा कि सिंध एक ऐसा प्रदेश था जो सिंधु नदी और उसकी सहायक नदियों के कारण काफी उपजाऊ माना जाता है। तो देखो, अगर ये सिंध क्षेत्र है, अगर ये सिंध क्षेत्र है और सिंध क्षेत्र से सिंधु नदी जो भारतीय उपमहाद्वीप की सबसे बड़ी नदियों में से एक है, ये सिंधु नदी गुजरती है किससे? सिंध प्रांत से, सिंध प्रांत से। और सिंधु नदी डायरेक्ट जुड़ी हुई है अरब सागर से, अरब सागर से। तो कुछ लोग का मानना था कि जिसके सिंध हाथ लग जाए उसके सिंधु नदी हाथ लग जाएगी, और जिसके सिंधु नदी हाथ लग जाएगी उससे विजय का मार्ग मिल जाएगा, मतलब जीत का रास्ता। इतनी सामरिक दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट थी। अब एक बार आप भारत को वापस देखिए कि हम ये देखें कि भारत में उस समय पॉलिटिकल पावर है ईस्ट इंडिया कंपनी, और ईस्ट इंडिया कंपनी ने सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी के युद्ध में बंगाल जीत लिया है। सत्रह सौ सत्तावन में बंगाल जीत लिया है। सत्रह सौ चौसठ में बक्सर का युद्ध होगा और अवध के साथ उसका संघर्ष होगा, अवध और बंगाल के साथ। उसके बाद सत्रह सौ चौसठ और सत्रह सौ तिरसठ में कर्नाटिक वार समाप्त होंगे और फ्रेंच को वो हरा देंगे। सत्रह सौ निन्यानवे के आसपास वो मैसूर को पराजित कर देंगे, सत्रह सौ निन्यानवे मैसूर को। उसके बाद अठारह सौ पंद्रह से लेकर अठारह सौ अठारह में वो लगेंगे मराठों तक। मतलब अंग्रेजों की नजर सिंध प्रांत पर इसलिए नहीं पड़ सकी क्योंकि अंग्रेज मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी भारत के किसी अन्य क्षेत्र में अभी पूरी तरह से व्यस्त है। तो आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आएगा कि क्या सर ईस्ट इंडिया कंपनी ने जैसे सूरत में, मसूलीपट्टनम में अपनी फैक्ट्री स्थापित की, क्या कभी सिंध में उन्होंने अपनी फैक्ट्री स्थापित नहीं की क्या? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो ध्यान रखना, यहां पर इसका उत्तर होगा कि उन्होंने सिंध में सत्रह सौ पिचहत्तर में थट्टा नामक स्थान पर, थट्टा नाम की एक जगह थी, थट्टा, वहां पर 1775 में ईआईसी ने अपनी एक फैक्ट्री स्थापित की जिसको उन्होंने गोदाम नाम दिया। गोदाम कहा मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी सिंध में प्रवेश कर चुकी थी एज ए ट्रेडिंग कंपनी, और सिंध में उसने अपना पहला गोदाम कहां पर स्थापित किया? तो सिंध में उसने अपना पहला गोदाम स्थापित किया थट्टा नामक नगर में। लेकिन चूंकि उस समय, उस समय सिंध की पॉलिटिकल पोजीशन ज़्यादा अच्छी नहीं थी, वहां राजनीतिक अव्यवस्था फैली हुई थी, इसलिए 1792 में, 1792 में अंग्रेजों ने थट्टा में जो फैक्ट्री लगाई थी उसको बंद कर दिया। तो कुल मिला के मैं कहना चाहूंगा कि अंग्रेज सिंध में पहुंच चुके थे, लेकिन एक तो दक्षिण भारत और पूर्वी भारत में व्यस्त है लगातार युद्धों में, इसलिए उनका ध्यान अभी सिंध पर नहीं है। उन्होंने एक फैक्ट्री खोलने का प्रयास सिंध क्षेत्र में जरूर किया था, वो खोली थी 1775 में थट्टा नामक जगह पर, परंतु राजनीतिक अव्यवस्थाओं के कारण उन्होंने जल्दी ही इस फैक्ट्री को 1792 में बंद कर दिया था। तो ये एक जानकारी हुई जो मैंने आपको दी। और ध्यान रखना, सिंध जो है वो बेसिकली चार अमीरों के बीच में बटा हुआ था। अब उसके बाद हम आगे लगें, आगे बढ़ें तो आपको पता होगा कि धीरे-धीरे अंग्रेज जो है, धीरे-धीरे अंग्रेज जो है वो बेसिकली भारत इस साइड से वो आगे ऐसे बढ़ेंगे। जब इस साइड में उनका नियंत्रण होगा तो फिर वो ऐसे बढ़ेंगे। अब जब ऐसे बढ़ेंगे तो यहां पर स्टेट आएगा कौन सा? पंजाब। और पंजाब की सीमाएं मिलती है सिंध के साथ, और सिंध की सीमा मिलती थी गुजरात के साथ। सिंध की सीमाएं, ये आ गया गुजरात, और गुजरात अंग्रेजों के किस क्षेत्र से लगता था? तो अंग्रेजों के बॉम्बे प्रेसिडेंसी से लगता था। ध्यान रखना, गुजरात किसका पार्ट होगा? बॉम्बे प्रेसिडेंसी का। तो यहां से जब आगे बढ़ेंगे तो सबसे पहली बात तो वो इस साइड में आगे कब बढ़ेंगे? तो वो बढ़ेंगे 1803 के बाद में। 1803 के बाद अंग्रेज जो है पंजाब और सिंध की ओर बढ़ने का प्रयास करेंगे। आपके दिमाग में एक प्रश्न आएगा कि इस समय वो सर इस साइड क्यों बढ़ रहे हैं? तो उसका रीजन यहां नहीं है, क्योंकि यहां पर पंजाब में उस समय 1799 से अठारह तक, जो मैंने आपको कल समझाया था, पंजाब में 1799 से अठारह तक यहां पर काफी दबंग शासक है जिसका नाम है रणजीत सिंह। मतलब इस समय रणजीत सिंह यहां पर है, इसलिए वो ताकतवर व्यक्ति और उसके पास जो सेना है वो एशिया की दूसरी सबसे बड़ी ताकतवर सेना है। तो आप कहोगे सर क्यों फिर अंग्रेज इस साइड क्यों बढ़ रहे हैं? तो ध्यान रखना, अंग्रेज एंट्री इधर से भी लेंगे और अंग्रेज एंट्री इधर से भी लेंगे, लेकिन उनका ऑब्जेक्ट जो है उस समय सिंध या पंजाब नहीं है। कब? 19वीं सदी के आरंभ में। 19वीं सदी का मतलब क्या होगा? 1803, 1804, 1805, 1809, ये होगी 19वीं शताब्दी। 19वीं शताब्दी में उनका टारगेट पंजाब और सिंध नहीं है। उनका टारगेटेड जो बिंदु है वो बेसिकली है कौन सा देश, तो वो है अफगानिस्तान। उनका टारगेट जो है वो बेसिकली अफगान है। आपको कि सर अफगान क्यों? तो उसका रीजन ये होगा कि पंजाब और सिंध की सीमाएं लगती थी अफगानिस्तान के साथ, और 19वीं सदी के आरंभ में ही नेपोलियन बोनापार्ट तेज गति से अपने साम्राज्य का विस्तार कर रहा है। तो अंग्रेजों को इस बात का डर है कि कहीं फ्रांस जो है वो ब्रिटिश साम्राज्य की ओर न आ जाए, इसलिए, इसलिए उस समय जो भी गवर्नर जनरल होगा वो ये चाहेगा कि अगर फ्रांस आए भी तो उसे अफगानिस्तान के बॉर्डर पर ही रोका जाए। मतलब अंग्रेज चाहते थे कि अफगानिस्तान एक प्रकार का बफर स्टेट बने, और जब बफर स्टेट बनेगा ताकि ब्रिटिश साम्राज्य तक उसको पहुंचने नहीं दें और वहीं पर उसको रोके रखें। कुल मिला के मैं कह सकता हूं कि नेपोलियन के डर के कारण अंग्रेज अफगानिस्तान को सीमा रेखा बनाना चाहते थे, इसलिए वो अफगानिस्तान तक पहुंचने के लिए उनका सिंध के रास्ते या पंजाब के रास्ते अफगानिस्तान पहुंचना जरूरी है। यही कारण है कि शुरुआत में अंग्रेजों को अफगानिस्तान पहुंचने के लिए सिंध और पंजाब की बहुत ज्यादा आवश्यकता थी, इसलिए इन दोनों ही प्रदेशों के साथ 1809 में वो संधि करते हैं। मैंने पंजाब में आपको कल समझाया था, पंजाब में 1809 की जो संधि होती है उस संधि का नाम आप लोग बताएंगे, मैंने कल आपको समझा दिया है। उस संधि के द्वारा पहली बार वो रणजीत सिंह के साथ कहते हैं कि हमारी आपके साथ में शाश्वत मित्रता है, आप हमारा सहयोग कीजिए। ध्यान रखना 1809 में ही, 1809 में ही ईआईसी ने, मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी ने, ईआईसी ने सिंध के साथ, सिंध के साथ संधि की। 1809 में ईआईसी ने सिंध के साथ भी एक संधि की और इस संधि, इस संधि में आप लोग ध्यान रखना, उस समय 1809 के आसपास कौन था गवर्नर जनरल? लॉर्ड मिंटो। ध्यान रखना, सिंध की सीमाएं अफगानिस्तान के साथ लगती थी, सिंध की सीमाएं अफगानिस्तान के साथ लगती थी और अफगानिस्तान के बॉर्डर पर फ्रांस को रोकने के लिए सिंध या पंजाब में से किसी एक को पार करना जरूरी था। परंतु पंजाब का शासक राजा रणजीत सिंह था जो काफी शक्तिशाली था और उसके साथ 1809 में ही अंग्रेजों ने संधि कर ली, परंतु कोई वैक्यूम उस, उनको वहां पर नहीं मिला, इसलिए उनकी दूसरी नजर जो थी वो सिंध पर थी कि कैसे करके सिंध के साथ में समझौता किया जाए। इसलिए 1809 में उन्होंने सिंध के साथ संधि की और उस संधि में स्पष्ट रूप से यह कहा गया कि सिंध और ईस्ट इंडिया कंपनी मतलब ब्रिटिश भारत की सीमाएं कच्छ क्षेत्र में मिलती हैं। यहां पर उस समय ये गुजरात का जो एरिया होगा इसको क्या कहेंगे? कच्छ क्षेत्र, कच्छ क्षेत्र, और कहा कि कच्छ की सीमाओं को हम स्पष्ट रूप से दर्शाते हैं। तो ध्यान रखना, सबसे पहले इन्होंने, अंग्रेजों ने 1809 में सिंध के अमीरों के साथ पहली बार संधि की है। उस संधि में उन्होंने शाश्वत मित्रता की बात कही कि हम प्राकृतिक रूप से एक दूसरे के साथ रहेंगे। लेकिन ध्यान रखना, अंग्रेज संधि में लिखते कुछ और थे और उनकी नजरें लगातार सिंध प्रदेश को देख रही थी। अब आप देखिए आगे चलकर पंजाब और सिंध इन दोनों क्षेत्रों पर नजर है। और जैसा कि मैं आपको बता दूं कि 1818 तक अंग्रेज जो है दक्षिण भारत में मैसूर, मराठा, हैदराबाद, हैदराबाद, बंगाल, कर्नाटक, इन सब पर लगभग विजय पा चुके हैं। अब उनके पास 1830 के बाद केवल दो ही क्षेत्र बच रहे होंगे, एक तो आपका सिंध और दूसरा पंजाब। क्योंकि पंजाब जब तक रणजीत सिंह है तब तक पंजाब को लेना मुश्किल है। अठारह में जैसे रणजीत सिंह मरेगा, आपको पता है मैंने कल आपको पूरा समझाया था कि रणजीत सिंह के निधन के 10 वर्षों के भीतर अंग्रेजों ने पंजाब को कैप्चर कर लिया। इसी प्रकार सिंध के साथ पहली बार संधि कब हुई? 1809 में सिंध के साथ पहली बार संधि की और यह शाश्वत संधि थी और कहा गया कि दोनों की सीमाएं स्पष्ट हैं और दोनों एक दूसरे का सहयोग करेंगे। उसके बाद 1831 में लॉर्ड एलनबरो, जो उस समय बोर्ड ऑफ कंट्रोल का अध्यक्ष था, ध्यान रखना, इसके बाद एक घटना आती है 1831 की। 1831 की एक घटना आती है और वो घटना क्या थी कि 1831 में बोर्ड ऑफ कंट्रोल का बोर्ड ऑफ कंट्रोल का अध्यक्ष था। आपको पता है मैंने बोर्ड ऑफ कंट्रोल पूरा समझा रखा है, जो लंदन में होता था, भारत में गवर्नर जनरल और वहां पर बोर्ड ऑफ कंट्रोल। तो 1831 में बोर्ड ऑफ कंट्रोल के अध्यक्ष थे लॉर्ड एलनबरो। ध्यान रखना, ये बाद में भारत के गवर्नर जनरल भी बनेंगी। तो 1831 में भारत लंदन में बोर्ड ऑफ कंट्रोल का अध्यक्ष था लॉर्ड एलनबरो, और लॉर्ड एलनबरो ने लॉर्ड एलनबरो ने एक, एक नाविक सेलर को भेजा जिसका नाम था अलेक्जेंडर बर्न्स। उसका नाम क्या था? अलेक्जेंडर बर्न्स को भेजा। और किस लिए भेजा? तो इसको भेजा था सिंधु नदी की खोज के लिए। सिंधु नदी की खोज के लिए बोर्ड ऑफ कंट्रोल के अध्यक्ष लॉर्ड एलनबरो ने 1831 में अलेक्जेंडर बर्न्स को सिंधु नदी की खोज के लिए भेजा। तो जाहिर सी बात है, सिंधु नदी में अलेक्जेंडर बर्न्स जो है वो कई नाव लेकर यहां पहुंचता है। अब जब उससे पूछा गया कि आप इधर कैसे जा रहे हैं, तो चूंकि उनकी संधि तो हो रखी है, तो उसने जवाब दिया, किसने? अलेक्जेंडर बर्न्स ने जवाब दिया कि हम राजा रणजीत सिंह के लिए कुछ उपहार लेकर जा रहे हैं, क्योंकि पंजाब अगर जाना हो तो सिंधु नदी से पंजाब पहुंचा जा सकता है। तो उसने जवाब क्या दिया कि हम सिंधु नदी के रास्ते नाव में उपहार भरकर, गिफ्ट भरकर राजा रणजीत सिंह के पास जा रहे हैं। कहते हैं कि इसी समय कुछ सैयद जो थे उन्होंने अंग्रेजी नौकाओं को देखा और बलूच मतलब सिंध के अमीर इतने बेवकूफ तो थे नहीं, वो भी इस बात को समझ रहे थे कि देखो ये किस प्रकार से सिंधु नदी को अब उपयोग में लाने लगे हैं। और कहते हैं कि उस समय जब ये नावें सिंध से पंजाब की ओर जा रही थी तो एक सैयद व्यक्ति जो विद्वान था उसने एक टिप्पणी की जो मैं आपको बताना चाहूंगा। उसने ये क्या कहा कि बड़े दुर्भाग्य की बात है, मतलब जब अलेक्जेंडर बर्न्स सिंधु नदी के अंदर नावें लेकर जा रहा था, जिसका मेन ऑब्जेक्ट था लॉर्ड एलनबरो, जिसमें बोर्ड ऑफ कंट्रोल का अध्यक्ष था, कि कहने पर वो सिंधु नदी की पूरी लोकेशन को ट्रेस कर रहा था। तो उसको देखकर, अलेक्जेंडर बर्न्स को देखकर एक सैयद जो उस समय का विद्वान व्यक्ति था, उसने क्या कहा? उसने कहा बड़े दुर्भाग्य की बात है, बड़े दुर्भाग्य की बात है, सिंध अब गया।
सिंध अब गया क्योंकि अंग्रेजों ने सिंधु नदी को जो विजय का मार्ग है को समझ लिया है और देख लिया है। कितनी बेहतरीन टिप्पणी उसने की, देखो कितना विद्वान और दूरदर्शी व्यक्ति था। उसने कहा, किसने, कि जब अलेक्जेंडर बर्न्स जो एक प्रकार से दूत था, किसका, लॉर्ड एलनबरो का, और लॉर्ड एलनबरो जो बाद में भारत के गवर्नर जनरल बनते हैं, 1831 में बोर्ड ऑफ कंट्रोल के अध्यक्ष थे, उनके कहने पर अलेक्जेंडर बर्न्स सिंधु नदी की खोज करने के लिए गया। जब सिंध के लोगों ने पूछा, प्रशासन ने पूछा कि आप कहाँ जा रहे हो, तो जवाब दिया कि हम राजा रणजीत सिंह के लिए उपहार लेकर जा रहे हैं। यहीं पर एक सैयद ने उसको देखा और ये टिप्पणी की कि बड़े दुर्भाग्य की बात है कि सिंधु नदी पर अब अंग्रेजों की नज़र पड़ गई है, अतः सिंध अब गया, क्योंकि, क्योंकि अंग्रेजों ने सिंधु नदी को जो विजय का राजमार्ग है देख लिया है। कितने, मतलब कितना दूरदर्शी व्यक्ति था। उसने ये कहा कि अगर इन्होंने सिंधु को देख लिया है तो विजय का राजमार्ग देख लिया है, और विजय का राजमार्ग देखने का मतलब अब सिंध, सिंध के अमीरों के हाथ से गया। ये बात है 1831 की। उसके बाद आपको पता होगा, मैंने जब आपको पंजाब पढ़ाया था तब मैंने वहां पे चर्चा भी की थी और मैंने कहा था क्या कि 1831 के अंदर 1831 में रोपड़ नामक जगह पर, रोपड़ कहां पर है? पंजाब के अंदर, रोपड़ पंजाब में, रोपड़ पंजाब में पंजाब के शासक, पंजाब के शासक और ईआईसी या मैं कह दूं कि तत्कालीन भारतीय गवर्नर जनरल, भारतीय गवर्नर जनरल जो ईस्ट इंडिया कंपनी का था उस समय कौन था? तो 1831 में आपको पता है 1828 से 1835 तक का कार्यकाल विलियम बेंटिक का है। तो भारत का गवर्नर जनरल था विलियम बेंटिक, भारत का गवर्नर जनरल था विलियम बेंटिक। और पंजाब का शासक 1831 में, उनचालीस में मरेगा रणजीत सिंह, तो 1831 में रणजीत सिंह ही होगा। तो यहां पर राजा रणजीत सिंह है। वापस मैं अपनी बात को रिपीट कर रहा हूं कि 1831 में पंजाब में रोपड़ नामक जगह पर पंजाब के शासक रणजीत सिंह एवं भारतीय गवर्नर जनरल विलियम बेंटिक के बीच में एक बातचीत हुई। उस बातचीत में राजा रणजीत सिंह ने, राजा रणजीत सिंह ने विलियम बेंटिक के सामने यह प्रस्ताव रखा।
राजा रणजीत सिंह ने विलियम बेंटिक के सामने प्रस्ताव रखा और प्रस्ताव में क्या कहा, तो उसने ये कहा कि सिंध को जीत लें। क्या कहा कि सिंध को जीत लें, सिंध को जीत लें, सिंध को जीत लें और जीतने के बाद सिंध को हम आपस में बांट लें। मतलब आपस का मतलब कौन हुआ यहां पर? आपस के, आपस का मतलब पंजाब स्टेट और ईस्ट इंडिया कंपनी सिंध को आपस में बांट ले। इसका मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी तो जानती थी कि सिंध की आंतरिक स्थिति कमजोर है, लेकिन इससे ज्यादा राजा रणजीत सिंह भी जानता था कि सिंध की स्थिति कमजोर है। इसलिए पंजाब में रोपड़ नामक जगह पर 1831 में भारतीय गवर्नर जनरल विलियम बेंटिक और पंजाब के शासक रणजीत सिंह के बीच में बातचीत हुई, जिसमें रणजीत सिंह ने प्रपोजल रखा कि हम मिलकर सिंध को जीत लें और फिर सिंध को आपस में बांट लें। अब आप ये सोचिए कि उस समय विलियम बेंटिक के दिमाग में क्या चल रहा होगा। हकीकत पूछो तो विलियम बेंटिक के दिमाग में यही चल रहा था कि तू हमें क्या प्रपोजल दे रहा है, हम तो खुद सिंध जीतने का पूरा प्रयास करने में लगे हुए हैं। और मैं तो यह कह सकता हूं कि उस समय विलियम बेंटिक के दिमाग में यह बात भी होगी क्या कि रणजीत सिंह तू क्या प्रपोजल दे रहा है, अगला नंबर आपका है। यह कौन सोच रहा होगा? विलियम बेंटिक। कुल मिला के मैं कहना चाहूंगा कि 1831 में जब रणजीत सिंह ने यह प्रपोजल दिया तो विलियम बेंटिक ने साफ मना कर दिया कि सॉरी नहीं, मतलब यहां पर उसने कुछ नहीं कहा। और इसके अगले ही, जस्ट इसके अगले साल 1832 के अंदर, 1832 में विलियम बेंटिक ने, 1832 में विलियम बेंटिक ने, और विलियम बेंटिक को हम यहां पर EIC से जोड़ देंगे, East India Company, William Bentinck ने कर्नल पॉन्टिंगर को सिंध भेजा। देखो वो जो प्रपोजल उसने दिया था उसके प्रपोजल पर, पर विलियम बेंटिक कुछ नहीं बोला, लेकिन उसके जस्ट अगले साल वो अपने एक दूत को, मतलब भारत का गवर्नर जनरल विलियम बेंटिक अपने एक दूत जिसका नाम था कर्नल पॉन्टिंगर को सिंध भेजा। और सिंध भेज करके कर्नल पॉन्टिंगर ने, कर्नल पॉन्टिंगर ने सिंध के अमीरों को ईआईसी के साथ एक व्यापारिक संधि करने के लिए मजबूर कर दिया। व्यापारिक संधि करने के लिए मजबूर कर दिया। इसी संधि को कहते हैं सिंध व्यापारिक समझौता। और यह संधि कब हुई है तो ध्यान रखना 1832 में हुई है। संधि किसने की? तो कर्नल पॉन्टिंगर ने की। कर्नल पॉन्टिंगर को किसने भेजा? विलियम बेंटिक ने भेजा था। अब देखिए आप, इन्होंने इसके साथ संधि में क्या लिखवाया, वो पॉइंट्स पढ़ने लायक है। वो पॉइंट्स क्या होगा कि विलियम बेंटिक ये समझता था कि कहीं पंजाब हमारे से पहले सिंध पर हमला न कर दे और पंजाब सिंध को अपने नियंत्रण में न ले ले, इसलिए 1831 में राजा रणजीत सिंह ने जो प्रपोजल रखा उस पर तो उसने स्वीकृति नहीं दी, लेकिन रणजीत सिंह अकेले ये काम न कर दे इसके लिए उसने 1832 में कर्नल पॉन्टिंगर को सिंध भेजा और सिंध के अमीरों को संधि करने के लिए मजबूर कर दिया। और सिंध के साथ में एक व्यापारिक संधि की जिसके पॉइंट्स क्या थे? नंबर वन, अंग्रेजी पर्यटकों और व्यापारियों को सिंध में आने जाने की अनुमति होगी। पहला पॉइंट क्या था? अंग्रेजी पर्यटक मतलब ब्रिटिश टूरिस्ट, अंग्रेजी पर्यटकों एवं अंग्रेजी व्यापारियों को सिंध में आने जाने की अनुमति होगी एवं वो सिंध में व्यापार कर सकते हैं। आने जाने की अनुमति की, उन्हें, उन्हें, उन्हें व्यापार करने की अनुमति होगी। साथ ही साथ सिंधु नदी अंग्रेजी व्यापारियों के लिए खुली रहेगी। मतलब क्या होगा कि अगर चाहे तो ब्रिटिश व्यापारी सिंधु नदी से आ जा सकते हैं। यह संधि कब हो रही है? 1832 के अंदर। कौन कर रहा है? कर्नल पॉन्टिंगर। इस संधि का पहला पॉइंट था कि अंग्रेज पर्यटक एवं अंग्रेज व्यापारी सिंध प्रांत में व्यापार के लिए आ जा सकेंगे एवं सिंधु नदी अंग्रेजी व्यापारियों के लिए खुली रहेगी। पहला पॉइंट। नंबर दो, अगर अंग्रेजों के अलावा कोई अन्य यूरोपियन आता है तो उसे सिंध आने के लिए पासपोर्ट की आवश्यकता होगी। मतलब उनके अलावा कोई और नहीं आना चाहिए, और आता है तो उसको पासपोर्ट की आवश्यकता होगी। और तीसरा, तीसरा लिखा क्या? तीसरा लिखा कि किसी अंग्रेज व्यापारी को सिंध में बसने की अनुमति नहीं दी जाएगी। मतलब व्यापारी करेंगे, सिंध में बसेंगे नहीं। उनको पहले पता था कि बसना है नहीं, लूटना है सिर्फ यहां से। किसी अंग्रेज व्यापारी को सिंध में बसने की अनुमति नहीं दी जाएगी। और चौथा, उनको और ज्यादा थोड़ा सुरक्षित करने के लिए कहा कि परंतु कोई भी युद्धपोत सिंधु नदी में नहीं आ जा सकेगा और न ही कर किसी प्रकार की युद्ध सामग्री का इस क्षेत्र से आवागमन होगा। मतलब सिंध के अमीरों के विश्वास को जीतने के लिए क्या कहा कि अंग्रेज व्यापारी और पर्यटक सिंध प्रांत में आ सकते हैं, व्यापार कर सकते हैं, परंतु उन्हें वहां पर बसने का अधिकार नहीं होगा। मतलब कम से कम अंग्रेज जा रहे हैं कि पहले आने तो दो। दूसरा लिखा कि अंग्रेज व्यापारी वहां पर बसेंगे नहीं। तीसरा, किसी अन्य यूरोपियंस को भी वहां पर आता है तो पासपोर्ट की आवश्यकता होगी। चौथा लिखा अमीरों का विश्वास जीतने के लिए कि सिंधु नदी का प्रयोग युद्धपोत के लिए, जहाजों के लिए नहीं किया जाएगा और न ही युद्ध सामग्री इस नदी से लाई जाएगी। मतलब कम से कम पहली बार में वो, अ, यहां से घुस रहे हैं। और लास्ट पॉइंट क्या लिखा था कि आयात निर्यात की दरें प्रकाशित की जाएगी। जब व्यापार होगा तो आयात निर्यात होगा, आयात निर्यात की दरें प्रकाशित की जाएगी और दोनों मतलब सिंध और ईस्ट इंडिया कंपनी अपने अपने क्षेत्रों के अलावा दूसरे के क्षेत्र को ललचाई दृष्टि से नहीं देखेंगे। समझ रहे हो बात को? अगर किसी जगह लिखा होता कि ऐसा नहीं करना चाहिए, मतलब वहां पर ऐसा हो रहा है, जैसे कहीं लिखा हो यहां ना थूकें, तो इसका मतलब लोग वहां पर थूकते होंगे। तो आप देखो कि इसका लास्ट पॉइंट क्या है कि दोनों एक दूसरे के प्रदेश को ललचाई दृष्टि से नहीं देखेंगे। इसका मतलब क्या हुआ कि अंग्रेज सिंध को ललचाई दृष्टि से देख रहे थे। कुल मिलाकर 1832 में अंग्रेजों ने अर्थात ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो व्यापारिक संधि की, उस व्यापारिक संधि के माध्यम से उन्होंने कहीं ना कहीं सिंध के अमीरों को उनके साथ व्यापार करने के लिए मजबूर कर दिया। और ध्यान रखना, कर्नल पॉन्टिंगर जो था, कर्नल पॉन्टिंगर को 1832 से ही, 1832 से ही सिंध का राजनीतिक एजेंट नियुक्त कर दिया गया। उसे सिंध का राजनीतिक एजेंट, पॉलिटिकल एजेंट नियुक्त कर दिया गया। और अब कर्नल पॉन्टिंगर का सिंध में एक ही काम रह गया जिसके लिए उसको मनाही की गई थी, और वो था कि वो उनके आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेगा। जबकि कर्नल पॉन्टिंगर सिंध में रहने के बाद करता ही क्या था, केवल उनके आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करता था। अब देखिए, जैसी संधि हुई 1832 में, 1833 में मतलब अगले साल ईस्ट इंडिया कंपनी ने कहा कि सिंधु नदी के प्रवेश द्वार पर, जैसे यहां से कोई जहाज जाता है तो प्रवेश द्वार पर जाहिर सी बात है उस समय भी टैक्स लिया जाता था, जिसे टोल टैक्स कहते हैं। और ये किस, ये टोल किसके पास जाता था? सिंध के अमीरों के पास, सिंध की सरकार के पास। तो यहां पर क्या कहा गया कि सिंधु नदी के प्रवेश द्वार पर जो टोल टैक्स है, उस टोल टैक्स में अब ब्रिटिश का भी हिस्सा होगा। मतलब कुल मिलाकर वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी छोटे-छोटे समझौतों से उनके अधिकारों का हनन कर रही है। किसके? सिंध का। तो यहां तक मैंने आपको बताने का प्रयास किया। उसके बाद आप देखिए, उसके बाद 1836 में, इसके बाद 1836 में ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में गवर्नर जनरल बन के आया लॉर्ड ऑकलैंड। तो आप लोग ध्यान रखना, लॉर्ड ऑकलैंड। और लॉर्ड ऑकलैंड कौन था? तो ये 1836 से लेकर 1842 तक लॉर्ड ऑकलैंड जो था ये उस समय भारत का गवर्नर जनरल बनकर आता है। लॉर्ड ऑकलैंड उस समय भारत का गवर्नर जनरल बनकर आया। और जब जब कोई आया तो हर के समय समस्या अलग-अलग थी। जब लॉर्ड ऑकलैंड आता है तो आप देखिए ये भारत और इस जगह पर ये सिंध, यहां पर ये पंजाब और इस जगह पर ये अफगानिस्तान। अफगानिस्तान और अफगानिस्तान की बाउंड्री उस समय किसके साथ लगती थी? रसिया के साथ। तो ध्यान रखना कि लॉर्ड ऑकलैंड जब भारत आता है, भारत का गवर्नर जनरल बनकर के, तो उस समय सबसे बड़ा डर था रूसी आक्रमण का। मतलब रूस आक्रमण कर सकता था ब्रिटिश भारत पर। अतः रूस के आक्रमण को रोकने के लिए लॉर्ड ऑकलैंड ने यह सोचा कि अफगानिस्तान पर जाकर हमें उसको रोकना चाहिए। और जाहिर सी बात है, अफगानिस्तान पहुंचने के लिए दो क्षेत्रों को पार करना पड़ेगा, या तो आप होके जाइए पंजाब से या होके जाइए सिंध से। जो पहले समस्या आ रही थी वो सेम है। तो लॉर्ड ऑकलैंड ने जो सिंध की, सिंध के संबंध, सॉरी, लॉर्ड ऑकलैंड ने रूस को रोकने के लिए, लॉर्ड ऑकलैंड ने रूसी आक्रमण को रोकने के लिए, रोकने के लिए उसने कौन सी रणनीति अपनाई? तो उसको कहते हैं अफगान पॉलिसी। उसने अफगान रणनीति अपनाई। और जैसा कि आप लोग जानते हो कि अगर अफगानिस्तान पहुंचना है तो या तो आपको पंजाब क्रॉस करना पड़ेगा या फिर आपको सिंध क्रॉस करना पड़ेगा, दोनों में से एक तो क्रॉस करना पड़ेगा। और जिस समय रूसी आक्रमण का डर है उस समय रणजीत सिंह जिंदा है। इसलिए आप देखिए 1838 के अंदर, 1838 में, 1838 में फिर एक बार सिंध की मौत आती है। और मुद्दा क्या है कि ईस्ट इंडिया कंपनी बेसिकली अफगानिस्तान के बॉर्डर तक पहुंचने के लिए, ताकि वो रूसी आक्रमण को रोक सके या उसके डर से मुक्त हो सके, उसके लिए उसका, उसके लिए उसका सिंध या पंजाब को पूरी तरह से क्रॉस करना जरूरी है। तो सिंध के अमीरों को इसी समय संधि करने के लिए मजबूर कर दिया गया 1838 के आसपास, और यह कहा गया, सिंध के अमीरों को यह कहा गया कि अगर पंजाब हमला आप पर करता है, देखो जबकि दूर दूर तक ऐसा कोई बात थी नहीं, सिंध को कहा गया कि पंजाब यदि आप पर हमला करता है तो सिंध और पंजाब के बीच में मध्यस्थता अंग्रेज करेंगे, मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी करेगी। तो सिंध के अमीरों ने कहा कि हमने पंजाबियों को परास्त किया है और भविष्य में अगर आक्रमण हुआ तो हम परास्त कर देंगे, आपको मध्यस्थता करने की आवश्यकता नहीं है। मतलब इस समय तक थोड़ा सा सिंध के अमीर फॉरवर्ड होने का प्रयास कर रहे थे, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी ने कहा कि अगर आपने हमारे साथ संधि नहीं की, ये बात है 1838 के आसपास, आपने अगर हमारे साथ संधि नहीं की तो हम पंजाब को आप पर हमला करने के लिए प्रेरित करेंगे और हम पंजाब की मदद कर देंगे। इसलिए मजबूर होकर सिंध के अमीरों को, सिंध के अमीरों को ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि करनी पड़ी। और संधि क्या थी? संधि में ये कई बातें स्पष्ट हो सकती कि जैसे पंजाब पर हमला होने पर, पंजाब का हमला होने पर, पंजाब का हमला सिंध पर होने पर अंग्रेज उसकी मध्यस्थता करेंगे। सिंध की रक्षा के लिए सिंध में ईस्ट इंडिया कंपनी की एक सेना वहां पर तैनात रहेगी। एक ब्रिटिश रेजिडेंट को भी सिंध में रखा जाएगा। एक पॉलिटिकल एजेंट तो पहले से है ही है। तो ऐसे कई बिंदुओं के साथ उन्हें, अ, संधि करने के लिए मजबूर कर दिया। तो इस संबंध में डब्ल्यू एफ पी नेपियर जो है, डब्ल्यू एफ पी नेपियर क्या कहता है 1838 के आसपास हुई इस संधि के बारे में कि यह संधि जिसके द्वारा, यह संधि जिसके द्वारा हमने एक बारूद से भरा हुआ गोला सिंध के अमीरों के घर में रख दिया है, जिसके द्वारा अब हम जब चाहें सिंध को ध्वस्त कर सकते हैं। मतलब ये देख लीजिए आप, समय की बात है कि जिन सिंध के अमीरों ने अंग्रेजों का साथ दिया, लेकिन अंग्रेज किसी के सगे नहीं थे, उनके मन में धोखा देने की प्रवृत्ति पहले से थी, इसलिए उन्होंने कहा कि हमने ये संधि करके सिंध के अमीरों के घर बारूद का गोला रख दिया है, जिसको जब चाहे हम ध्वस्त कर सकते हैं।
ये भी था। और अब आप देखिए, इसी समय जिस समय इन्होंने 1838 में इनके साथ में किया, इसी समय लॉर्ड ऑकलैंड क्या करता है, एक त्रिपक्षीय संधि करता है। लॉर्ड ऑकलैंड जो है, लॉर्ड ऑकलैंड इस समय एक त्रिपक्षीय संधि करता है। देखो आप, यहां पर ये आ गया पंजाब, ये आ गया पंजाब, यहां पर ये आ गया सिंध, और इन दोनों की बाउंड्री मिलती है किसके साथ, अफगानिस्तान के साथ। और इधर है ये ईस्ट इंडिया कंपनी। अब इन चारों में होशियार कौन है? East India company. तो ईस्ट इंडिया कंपनी को कहां पहुंचना है? अफगानिस्तान। तो अफगानिस्तान के साथ तो संधि करेगी करेगी। तो अफगानिस्तान के साथ संधि करने के लिए पंजाब को और साथ ले लिया। एक संधि तो अलग से इनके साथ कर ली, और एक संधि उसको हम कहते हैं त्रिपक्षीय संधि की 1838 के अंदर 1838 में। और इस संधि किसके बीच में हुई? तो ये संधि अफगानिस्तान, अफगानिस्तान, पंजाब और ईआईसी के मध्य हुई थी। इसको हम कहते हैं त्रिपक्षीय संधि। और कब होती है? 1838 में हुई। इस संधि में रणजीत सिंह ने सिंध से झगड़ों में कंपनी की मध्यस्थता को स्वीकार कर लिया और शाह शुजा ने सिंध पर अपनी सर्वश्रेष्ठता के अधिकार को छोड़ दिया और ये वचन दिया कि वो सिंध पर हमला नहीं करेगा। देखो, सिंध को बेचारे को पता ही नहीं है, इन्होंने, इन तीनों ने मिलकर आपस में त्रिपक्षीय संधि की है। मैंने कल की क्लास में आपको समझाया था कि रणजीत सिंह ने भी गलती की कि वो लगातार ईस्ट इंडिया कंपनी की हर संधि के साथ, हर संधि के साथ झुकता रहा, इसलिए उसकी नीति थी झुको झुको और झुको। किसकी? रणजीत सिंह की। 1838 की जो त्रिपक्षीय संधि हुई, उस संधि में पंजाब, मतलब रणजीत सिंह ने मान लिया कि यदि पंजाब और सिंध के बीच में हमला होता है या लड़ाई होती है तो मध्यस्थता कौन करेंगे? अंग्रेज करेंगे। इधर इन्होंने सिंध के साथ भी समझौता अंग्रेजों ने कर लिया कि आपका यदि पंजाब से झगड़ा होता है तो मध्यस्थता हम करेंगे। मतलब ये बीच के थानेदार बन गए। और कोई जमाने में जब अहमद शाह अब्दाली जैसे शासक हुआ करते थे, तब सिंध जो है वो अफगानियों की श्रेष्ठता को स्वीकार करते थे और उनको टैक्स भी देते थे। यहां पर जबरदस्ती इन्होंने कहा कि अफगानिस्तान का शासक शाह शुजा सिंध पर अपनी सर्वश्रेष्ठता को छोड़ता है, जबकि आपको पता होगा, इतिहास पढ़ा होगा कि शाह शुजा तो खुद भटका हुआ था, लेकिन और यह कहा कि शाह शुजा अब तक आप में जो टैक्स मांगता उसको आप दोगे। कौन देगा? सिंध देगा अफगानिस्तान को। इस संधि के होने के बाद सिंध के अमीरों ने कहा कि हम अफगानिस्तान को टैक्स क्यों देंगे, हमें लगता है कि ये अफगानिस्तान के नाम पर ये टैक्स आप लेना चाह रहे हो। मतलब वो एलिगेशन किस पे लगा रहा है? सिंध का अमीर ईस्ट इंडिया कंपनी पे लगा रहा है। कुल मिलाकर अब स्थिति ऐसी हो गई कि daily day to day to day basis के ऊपर सिंध के अमीरों में और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में लगातार झगड़े बढ़ने लगे। अंग्रेजों को सिंध की तमाम कमियों का पता लग चुका था। अंग्रेजों ने इस प्रकार से नाकेबंदी की कि पंजाब सिंध पर हमला नहीं कर सकता था, लेकिन सिंध को पंजाब के हमले के नाम पर डराया गया। अफगानिस्तान सिंध पर हमला नहीं कर सकता था, लेकिन सिंध को अफगानिस्तान के नाम पर डराया गया। सिंधु नदी पर अंग्रेजों ने लगभग अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया और वो उनके व्यापार की मुख्य मार्ग बन चुकी थी। सिंध के अमीर भी इसको धीरे-धीरे पहचान रहे थे। लेकिन इसी बीच आपको पता है कि एक घटना हुई लॉर्ड ऑकलैंड के समय, और वो था आंगल अफगान युद्ध। आंगल अफगान युद्ध। और आंगल अफगान युद्ध जो है वो अट्ठारह से 1842 के बीच में हुआ था। मतलब अंग्रेजों और अफगानियों के बीच में जो युद्ध हुआ है वो कब हुआ है? अट्ठारह से 1842 के बीच में। ध्यान रखना, इस युद्ध में ईस्ट इंडिया कंपनी को काफी नुकसान हुआ। जो आंगल अफगान युद्ध हुआ उसमें अफगानियों ने, क्योंकि सिंध दब गया, पंजाब दब गया, लेकिन अफगानिस्तान इतनी जल्दी हार मानने वाला नहीं था। तो पर जो आंगल अफगान युद्ध हुआ, उस आंगल अफगान युद्ध में अंग्रेजों को अफगानियों ने जबरदस्त टक्कर दी। इससे अंग्रेजों ने इस युद्ध को रोक दिया और कहते हैं कि इस पर, इस आंगल अफगान युद्ध से अंग्रेजों को काफी नुकसान हुआ। जब काफी नुकसान हुआ तो यहां तक कि जो नुकसान हुआ उसकी किसी न किसी रूप में इसकी भरपाई भी इन्होंने सिंध से करवाई कि सिंध को कई प्रकार के उस पर लगा के कि आपने, आपने हमें इस ओर से जाने नहीं दिया या आपने अफगानिस्तान की इस मुद्दे पर मदद की, ऐसे करके चूंकि यहां पर सबसे कमजोर पार्टी जो थी वो सिंध थी, उससे कई प्रकार के जुर्माने उस पर लगाए।
यहां ध्यान रखना कि जब अंग्रेज आंग्ल अफगान युद्ध लड़ रहे हैं उस समय पंजाब की बड़ी घटना है, रणजीत सिंह की मौत हो चुकी है। रणजीत सिंह अठारह सौ उनचालीस में मर जाता है। उसका बेटा खड़क सिंह बनता है जो अफीम का आदी था। वो हर समय अफीम के नशे में रहता था। तो अंग्रेजों को अब एक साथ दो शिकार मिलने वाले हैं और अंग्रेजों को इस बात का पता लग चुका था कि वो अफगानिस्तान को तब तक पराजित नहीं कर सकते जब तक वो पंजाब और सिंध को पूरी तरह से न जीत जाए। और ध्यान रखना, जो इन्होंने संधि की, त्रिपक्षीय संधि की और सिंध के साथ संधि की, वो केवल 1838 के आसपास इसलिए की ताकि सिंध को सप्लाई चेन बनाया जा सके। मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी के क्षेत्र से अफगानिस्तान तक पहुंचने के लिए सप्लाई चेन कौन बनेगा, तो सिंध बनेगा। अब फिर आ, ये कहते हैं कि अंग्रेज जो अफगान युद्ध में हारे उसका गुस्सा उन्होंने सिंध पर उतारा। कैसे, तो आप उसको भी देखने का प्रयास कीजिए। लेकिन ध्यान रखना, लॉर्ड ऑकलैंड जो था ना, वो कहते हैं कि सिंध मामले में काफी कपटी था, मतलब कपटी किस्म का था जिसने हर बार उनके साथ धोखेबाजी की। उसके बाद में जो है आया लॉर्ड एलनबरो, लॉर्ड एलनबरो, और इसका कार्यकाल 1842 से 44 है। और ब्रिटेन से जब भी कोई गवर्नर जनरल बनकर आता था, ये उस समय भारत का गवर्नर जनरल बनकर आया। लेकिन जैसा कि हम लोग जानते हैं कि इसका इंटरेस्ट तो भारत आने से पहले ही था। जब 1831 में इसने ही अलेक्जेंडर बर्न्स को सिंधु नदी की खोज के लिए भेजा था, तो ब्रिटिश सरकार को इस समय पता, sorry British East India Company के जो वहां पर कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स और बोर्ड ऑफ कंट्रोल थे, उनको पता था कि किसी ऐसे व्यक्ति को भेजा जाए कि इस समय एक बड़ा टास्क भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के सामने है और वो है सिंधु नदी और सिंध प्रांत एवं पंजाब प्रांत को जीतना। तो ऐसे व्यक्ति को भेजा जाए जो इसके बारे में पूरी जानकारी रखता हो। लॉर्ड एलनबरो जो था वो पूरी जानकारी रखता था। इसलिए कहते हैं कि सिंध के मामले में लॉर्ड एलनबरो लॉर्ड ऑकलैंड से भी ज्यादा कपटी साबित हुआ। मतलब ये उससे भी ज्यादा धोखेबाज था। और इसने क्या किया, इसने सर चार्ल्स नेपियर को, ये इसने सर, सर चार्ल्स नेपियर को सिंध में सिंध में ब्रिटिश रेजिडेंट नियुक्त किया। सिंध में ब्रिटिश रेजिडेंट नियुक्त किया। सिंध में ब्रिटिश रेजिडेंट नियुक्त किया। और सिंध के जैसे इसको नियुक्त किया, ध्यान रखना सर चार्ल्स नेपियर भी सिंध के बारे में अच्छी खासी जानकारी रखता था। तो जैसे ही नेपियर वहां पहुंचता है तो यहां पर एलनबरो ने यह पहले से धार रखा है कि एन केन प्रकरण कैसे करके अब वक्त आ गया है सिंध को भारत में मिलाने का, मतलब ब्रिटिश भारत में इसका विलय करने का। तो वो क्या करता है, सर चार्ल्स नेपियर जो है वहां पर जाते ही सिंध के अमीरों पर, सिंध के अमीरों पर बेबुनियाद आरोप लगाता है। सिंध के अमीरों पर बेबुनियाद आरोप लगाता है और वो आरोप जो है वो छोटे-छोटे युद्ध में तब्दील हो जाते हैं। मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी की सेनाएं पहले से वहां तैनात थी और चारों ओर से सिंध के अमीरों की आर्थिक और राजनीतिक नाकेबंदी कर दी गई थी। और इन्हीं परिस्थितियों में एक छोटे से अभियान के द्वारा 1843 में, ध्यान रखना 1843 में सिंध का विलय, सिंध का विलय ब्रिटिश भारत में कर दिया गया। सिंध का विलय ब्रिटिश भारत में कर दिया गया। आपसे पूछे कि सिंध का विलय ब्रिटिश भारत में किस गवर्नर जनरल के समय किया गया था, तो उत्तर होगा लॉर्ड एलनबरो। लॉर्ड एलनबरो के समय ऐसा किया गया था। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछे कि उस समय ये ऑपरेशन किसकी लीडरशिप में चलाया गया था, तो उत्तर होगा सर चार्ल्स नेपियर की लीडरशिप में चलाया गया था, जिसके अंतर्गत अंग्रेजों ने, मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1843 में सिंध का विलय ब्रिटिश भारत में कर दिया। इस प्रकार एक और प्रांत का विलय ब्रिटिश भारत में हो गया। कल हमने पढ़ा था 1849 में पंजाब का विलय भी ब्रिटिश भारत में हो जाता है। तो 1843 में सिंध का, और इसके जस्ट बाद अगला नंबर किसका है, पंजाब का, जो हमने कल पढ़ा था। 1845-46 में पहला आंग्ल सिख युद्ध होगा और फिर 1848-49 के अंदर दूसरा आंग्ल सिख युद्ध होगा और पंजाब का विलय भी ब्रिटिश भारत में कर दिया जाएगा। तो आप देखिए 1843 से लेकर 1849 के बीच में पश्चिमी भारत के दो इंपॉर्टेंट क्षेत्रों का विलय ब्रिटिश भारत में किया गया। लास्ट में एक पॉइंट और हम पढ़ते हैं, जिस समय सर चार्ल्स नेपियर ये ऑपरेशन चला रहा था, जिस समय सर चार्ल्स नेपियर जिसको सिंध में भेजा गया था ब्रिटिश रेजिडेंट बनाकर, उस सर चार्ल्स नेपियर ने, सर चार्ल्स नेपियर ने, सर चार्ल्स नेपियर ने जब सिंध का विलय किया और वो एक प्रकार का जबरदस्ती से धोखेबाजी से किया गया विलय था, तो 1843 में उसने क्या बयान दिया? बयान कहते हैं स्टेटमेंट को। सर चार्ल्स नेपियर का प्रसिद्ध स्टेटमेंट क्या था जब उसने सिंध का विलय किया? तो आप लोग याद रखना, खुद सर चार्ल्स नेपियर कहता है कि हमें, वो क्या कहता है, सर चार्ल्स नेपियर ने कहा कि हमें सिंध पर कब्जा करने का, हमें सिंध पर कब्जा करने का कोई अधिकार नहीं है। वो अपने मुंह से ही बात कर रहा है, कोई अधिकार नहीं है, हमें सिंध पर कब्जा करने का कोई अधिकार नहीं है, फिर भी हम ऐसा करेंगे, फिर भी हम ऐसा करेंगे, फिर भी हम ऐसा करेंगे। देखो कितना मतलब धृत है कि खुद कह रहा है हमें सिंध पर कब्जा करने का कोई अधिकार नहीं है, फिर भी हम ऐसा करेंगे। ये इतिहास में बदमाशी का एक महत्वपूर्ण, उपयोगी और मानवतापूर्ण कार्य होगा। कंट्रोवर्सी देखिए आप, वो कह रहा है कि ये बदमाशी का, ये बदमाशी का एक महत्वपूर्ण, उपयोगी और मानवतापूर्ण कृत्य होगा। ये क्वेश्चन दो बार पूछा गया है कि सिंध के संदर्भ में ये स्टेटमेंट किसने दिया कि हमें सिंध पर कब्जा करने का कोई अधिकार नहीं है, फिर भी हम ऐसा करेंगे। ये इतिहास में बदमाशी का एक, बदमाशी का एक बेहतर उदाहरण होगा। बदम-, ये फिर भी हम ऐसा करेंगे, ये, ये इतिहास में बदमाशी का एक महत्वपूर्ण, उपयोगी एवं मानवतापूर्ण कृत्य होगा। ये स्टेटमेंट किसने दिया? तो ध्यान रखना सर चार्ल्स नेपियर ने ये कहा था। तो दोस्तों आज आधुनिक भारत के इतिहास का एक और टॉपिक हमने बहुत बेहतर तरीके से करने का प्रयास किया, जिसका नाम था सिंध और सिंध का विलय। कल हम आधुनिक भारत के इतिहास में फिर एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। आज इतना ही। जय हिंद, जय भारत।